Welcome to career guidance dear students. आज हम लोग नीट के एक टॉपिक को डिस्कस करेंगे। जैसा कि आप जानते हैं नीट का रिजल्ट आ चुका है और रिजल्ट आए हुए काफ़ी टाइम हो गया है। काउंसलिंग का प्रोसेस जो आपका ऑल इंडिया नीट वाला होता है उसका भी शेड्यूल आ चुका है। काउंसलिंग जो है 27 अक्टूबर से स्टार्ट होकर के लगभग 26 नवंबर तक चलेगी और जो मॉपअप राउंड होगा वो लगभग इकतीस, इकतीस दिसंबर तक चलेगा। तो आज हम लोग बहुत एक इंपॉर्टेंट बड़ा एनालाइज करने के बाद हम लोगों ने कुछ डिस्कशन करने का ये प्लानिंग मेरी काफ़ी समय से चल रही थी, लेकिन जेईई मेंस का जो है रिजल्ट आया, फिर जोसा की काउंसलिंग स्टार्ट हो गई है, उसके बाद स्टेट गवर्नमेंट की कई सारी काउंसलिंग लगी हुई हैं। बच्चे व्हाट्सअप, यूट्यूब, फ़ोन, ऑफिस लगातार कनेक्ट हैं हम हर तरीके से, तो उसमें मुझे टाइम नहीं मिल पा रहा था, इसलिए मैंने आज नीट का ये टॉपिक, अ, बच्चों के लिए बनाया है। आप इस टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। हम लोग टॉपिक ये है नीट का कि जो ऑल इंडिया नीट की काउंसलिंग का जो शेड्यूल आया हुआ है, उस ऑल इंडिया नीट की काउंसलिंग को करने से पहले आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है। तो सबसे पहले हम लोग बात टॉपिक आप जैसा कि ऊपर देख रहे होंगे ऊपर डिस्प्ले पे, all India NEET counselling 2020 participating institute and counselling process. 2020 की जो ऑल इंडिया नीट की काउंसलिंग है, 15% वाली जो काउंसलिंग होती है जिसमें एम्स और जिपमेर नए कॉलेजेस जोड़े गए हैं, लगभग 12 एम्स की 12, लगभग एम्स में 1200 सीटें बढ़ाई गई हैं और लगभग जिपमेर में 200 सीटें बढ़ाई गई हैं। तो इन बढ़ी हुई सीट के साथ अब नंबर ऑफ सीट्स कितनी हैं, कहाँ कहाँ पे, उसमें रिजर्वेशंस क्या क्या लगने हैं और उसको अप्लाई करने से पहले बच्चों को क्या-क्या चीज़ों का ध्यान रखना है और एलिजिबिलिटीज क्राइटेरिया क्या-क्या रहेगा, कौन-कौन सी काउंसलिंग में अप्लाई करने की। जैसे कि ऑल इंडिया नीट की जो काउंसलिंग होती है उस काउंसलिंग के कई पार्ट हैं, जैसे ई एस आई सी कोटा होता है, उसमें 15% government engineering, government medical colleges का उसमें जो है रहता है, पूरे ऑल ओवर इंडिया के जितने भी गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज हैं 15% सीट जो है वो पार्टिसिपेट करती हैं आपका ऑल इंडिया नीट की 15% कोटा वाली काउंसलिंग में। सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ का रहता है, डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ का रहता है, जिपमेर आ गए हैं, एम्स आ गए हैं, तो हम लोग सबका डिस्कशन करने वाले हैं आज। बहुत बहुत ही ध्यान से इस वीडियो को आप लोग देखिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को और लाइक करिए, शेयर करिए। मैं अभी स्टार्ट करने वाला हूँ ऑल इंडिया नीट कोटा। इन मैं बात करने वाला हूँ पहले ऑल इंडिया नोट जो, जो नीट कोटा है ऑल इंडिया का, उसमें इंक्लूड्स क्या क्या होने वाला है। All India note, all India NEET जो कोटा है इसमें आपका 15% MBBS BDS सीट्स हैं। 15% जो है वो MBBS और बीडीएस की सीट्स ऑल स्टेट, जितना भी स्टेट गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज की सीट्स हैं, सबसे पहले ऑल स्टेट के government medical college, all state government medical college, state के ऑल गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज की जो सीट्स हैं उसकी 15% सीट जो है वो नंबर 1, सबसे पहला 15% सीट पार्टिसिपेट करेंगी। सेकंड नंबर पे जो आपका बीएचयू है, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी, इसको institute of medical science BHU बोलते हैं, इसकी 100% MBBS और बीडीएस की सीट पार्टिसिपेट करेंगी। तीसरे नंबर पे आप देखिए 100% MBBS seats of AIIMS across India. India के अंदर जितने भी एम्स हैं उसकी 100 परसेंट सीट इसमें पार्टिसिपेट करेंगी। चौथे नंबर पे all India quota of JIPMER Pondicherry और एक आपका बना हुआ है कराईकल में। तो ये दो जिपमेर हैं, इसकी 100 परसेंट सीट पार्टिसिपेट करेंगी। उसके बाद all India quota seats of M U M U की जो है 50 परसेंट कोटा आपका ऑल इंडिया रहता है 50 परसेंट कोटा जो रहता है आपका होम स्टेट का रहता है। जिपमेर में भी ऐसा ही है, आगे हम लोग कोटा की बात करेंगे। All India quota seats of six number all India quota seats of faculty of Jamia Millia Islamia का जो एक फैकल्टी ऑफ डेंटिस्ट्री बना हुआ है, इसकी जो सीट्स हैं वो पार्टिसिपेट करेंगी आपको इसमें ऑल इंडिया नीट वाली काउंसलिंग में। मैं ये बताना चाह रहा हूँ, ये इंट्रोडक्शन है कि कौन कौन से कॉलेज जो है इसमें पार्टिसिपेट करने वाले हैं। आगे मैं इस पर डिस्कस करूंगा थोड़ा डिटेल में। ऑल इंडिया कोटा लास्ट में देखिए E S I quota, E S I C quota होता है एक। ये ई एस I C quota जो होता है इसके बारे में बड़ा कंफ्यूजन रहता है, इसमें थोड़ा सा लास्ट में बता दूंगा बच्चों को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आगे। सबसे पहले हम लोग रिजर्वेशन की बात कर लेते हैं। रिजर्वेशन इसमें कौन कौन से है? Reservation policy of central government for the NEET UG counselling 2020 all India quota. Central government की जो काउंसलिंग होने वाली है उसमें रिजर्वेशन की क्या क्या पॉलिसी रहेंगी। एससी कोटे के लिए 15 परसेंट रिजर्व है, एसटी के लिए साढ़े सात परसेंट, फिजिकल हैंडीकैप के लिए पाँच परसेंट हॉरिजेंटल रिजर्वेशन है। ये हॉरिजेंटल रिजर्वेशन क्या होता है मैं थोड़ा सा आपको डिस्क्राइब कर दूं। हॉरिजेंटल रिजर्वेशन वो होते हैं जिनकी सीट्स को कन्वर्ट किया जा सकता है जनरल की सीट्स में, जैसे कि S C, S T, O B C की सीट्स होती हैं, अगर वो खाली रह जाती है तो उन, उन, उन सीट्स को जनरल ओपन सीट में कन्वर्ट नहीं किया सकता। लेकिन ये वाला जो जो हॉरिजेंटल रिजर्वेशन होता है इसको आप हम अगर बच, सीट बच रही है लास्ट में तो इसको जनरल सीट में कन्वर्ट किया सकता है, इसको बोलते हैं हॉरिजेंटल रिजर्वेशन। ईडब्ल्यूएस का टेन परसेंट कोटा है only in central institute and universities. उसके बाद हम लोग एलिजिबिलिटीज की बात करते हैं। एलिजिबिलिटी ऑल इंडिया कोटा, सबसे पहले नीचे देखिए आप लिखा हुआ है the candidate should have qualified NEET. अगर कोई भी बच्चा नीट क्वालिफाइड है, अगर उसका 147 नंबर शायद कट ऑफ गया है इस बार जो भी है, कोई भी बच्चा नीट क्वालिफाइड है तो वो इसमें पार्टिसिपेट कर सकता है। और डोमिसाइल फ्री, डोमिसाइल फ्री का मतलब होता है किसी भी स्टेट का बच्चा है, उसके कहीं का भी उसके पास डोमिसाइल है, वो इन सारी काउंसलिंग जिसको मैंने अभी डिस्कस किया है पहले, इनमें पार्टिसिपेट करने के लिए एलिजिबल है अगर वो नीट क्वालिफाइड है और उसके पास कहीं का भी डोमिसाइल है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं, सबसे पहले एम्स की बात कर लेते हैं। नंबर वन पे एम्स इस बार सबकी चॉइस रहने वाला है। जितने भी टॉपर हैं, जैसा आप जानते हैं 720 नंबर वाला जो बच्चा टॉपर है, एक गर्ल्स और एक बॉयज़, दो लोग टॉपर हैं इस बार 720 नंबर पे। तो उनका जितने भी टॉपर्स हैं उनका सबसे पहले चॉइस रहेगी आपका एम्स। एम्स की मैं बात करूं तो एम्स दिल्ली, भोपाल, भुवनेश्वर, ऋषिकेश, नागपुर, जोधपुर, पटना, रायपुर और आपका ये आपका हो गया मंगलगिरी, विजयवाड़ा, उसके बाद भटिंडा, देवगढ़, गोरखपुर, हैदराबाद, कल्याणी और उसके बाद रायबरेली। उसके बाद ये आपके जो एम्स हैं वो प्रपोज्ड हैं। प्रपोज्ड एम्स में बिलासपुर है, गुवाहाटी है, राजकोट है, उसके बाद आपका अमरा, अ, अवंतीपुरा है, उसके बाद आपका मेनाती है, उसके बाद मदुरई है, उसके बाद आपका दरभंगा है। ये आपके प्रपोज्ड एम्स हैं जो काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने वाले हैं इस बार। एलिजिबिलिटी की अगर बात करें, physics, chemistry, biology, English, मैं एम्स की एलिजिबिलिटीज की बात कर रहा हूँ। यहाँ पे एलिजिबिलिटीज की बात करें, physics, chemistry, biology plus English, open category, OBC category के लिए साठ परसेंट, एस सी एस टी के लिए पचास परसेंट, फिजिकल हैंडीकैप के लिए पैंतालीस परसेंट एलिजिबिलिटी रखी गई है। नंबर ऑफ सीट्स लगभग बारह सौ के आसपास है, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं Jawaharlal Nehru institute of post graduate medical education research, इसको जिपमेर बोलते हैं। एक कैंपस का पौंडीचेरी में, दूसरा कराईकल में बना हुआ है। उसके बाद इसमें जो नंबर ऑफ सीट्स की बात करें दो सौ सीट्स हैं लगभग। उसके बाद हम I am S B H U की बात करते हैं बनारसी। उसके बाद इसमें आप देखिए नंबर ऑफ सीट जो है हंड्रेड के आसपास हैं। और Jawaharlal Nehru medical college A M U, Aligarh Muslim university के अंदर जो कैंपस बना हुआ है उसको जवाहरलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज बोलते हैं। नंबर ऑफ सीट्स एक सौ पचास के आसपास हैं। एलिजिबिलिटीज की बात करें इन कॉलेजेस के लिए तो ओपन और ई डब्ल्यू एस के लिए पचास परसेंट, एस सी एस टी के लिए, ओ बी सी के लिए चालीस परसेंट और पी डब्ल्यू डी के लिए पैंतालीस परसेंट। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं C, A F M C Pune. A F M C Pune का थोड़ा क्राइटेरिया अलग रहता है। इसमें नंबर ऑफ सीट्स की बात करें डेढ़ सौ, एक सौ पंद्रह सीट बॉयज़ के लिए रिजर्व हैं, तीस सीट गर्ल्स के लिए रिजर्व हैं, पाँच सीट फॉरेन मतलब एनआरआई कोटे के लिए रिजर्व हैं और दस seat S C S T student आगे लिखा हुआ है आउट ऑफ वन फोर्टी फाइव। अगर आप इन सीट्स को काउंट करेंगे तो ये वन फोर्टी फाइव बनेगा जाके, तो ये टोटल वन फोर्टी फाइव में टोटल दस सीट जो है वो एस सी एस टी के लिए रिजर्व हैं, टोटल दस सीट। इसके बाद बात करते हैं एलिजिबिलिटीज़ की ए एफ एम सी के लिए। Twelfth pass must, twelfth must pass board exam in a single attempt. एक सिंगल अटेम्प्ट में आपको ट्वेल्थ पास होना चाहिए। अगर आपने कहीं गैप किया है या आपने दो बार में ट्वेल्थ किया है, कई सारे बच्चे फेल होने के बाद एन आई ओ एस बोर्ड वगैरह से भी करके नीट में आ जाते हैं, तो उनका यहाँ पे नहीं चलेगा। सिंगल अटेम्प्ट में आपको ट्वेल्थ पास करना है। पीसीएम में पीसीबी में सिक्सटी परसेंट मिनिमम पचास percent marks in each science subject, science के तीनों सब्जेक्ट में पचास परसेंट मार्क्स होने ही चाहिए और इंग्लिश में साथ में भी। इसके बाद इसमें एक इंटरव्यू पैनल होता है, इंटरव्यू भी आपको क्वालिफाई करना पड़ेगा। Toll T O E L R के नाम से एक टेस्ट होता है, इसको बोलते हैं test of English comprehension logical reasoning. इस टेस्ट को पास करना बहुत कंपलसरी है। तो इस, इस एग्जाम, इस कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए आपको बहुत सारे टेस्ट से गुजरना पड़ेगा। थोड़ा डिफिकल्ट है लेकिन इम्पॉसिबल नहीं है। जो भी बच्चे नीट क्वालिफाई हैं अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पे। आगे हम लोग बात करते हैं government medical college, state manager. जैसे कि मैंने पहले आपको बताया था, ऑल ओवर इंडिया के जितने भी स्टेट गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज हैं, ऑल ओवर इंडिया के स्टेट गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज की पंद्रह परसेंट सीट, फिफ्टीन परसेंट सीट जो होंगी वो ऑल इंडिया नीट से भरी जाएंगी, यानी कि ऑल इंडिया कोटे से भरी जाएंगी। एमसीसी की जो काउंसलिंग होने वाली है, M C C N I C dot in की वेबसाइट पर जाकर के रजिस्ट्रेशन कर स्टार्ट हो जाएगा सत्ताईस तारीख को। इसमें आप अगर बात करें MBBS के कॉलेजेस की तो दो सौ पचास के आसपास इस बार गवर्नमेंट कॉलेज हो गए MBBS के। और नंबर ऑफ सीट्स की बात करें तो जो ऑल इंडिया कोटे की पंद्रह परसेंट सीट बनती हैं वो लगभग ये है अप्रॉक्स जो इस बार ऑल इंडिया कोटे की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करेंगी, पाँच हज़ार के आसपास अप्रॉक्स सीट हैं। बीडीएस के बयालीस कॉलेजेस हैं और लगभग सीट की बात करें चार सौ पचास अप्रॉक्स सीट हैं जो ऑल इंडिया कोटे से आपको मिलने वाली हैं। तो ये आपका हो गया स्टेट गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज। अब बात करते हैं डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ की। ये डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ क्या होते हैं मैं आपको बता दूं। नंबर ऑफ कॉलेजेस की अगर बात करें तो लगभग चौवालीस के आसपास कॉलेज हैं इंडिया में डीम्ड, और नंबर ऑफ सीट्स की बात करें लगभग सतहत्तर सौ के आसपास, पिछले साल इकहत्तर सौ के आसपास थी, कुछ बड़ी हैं, सतहत्तर सौ प्लस के आसपास सीट्स हैं।
और फीस की अगर बात करें तो डीम्ड में फीस थोड़ी ज़्यादा रहती है, 10 लाख से लेकर के 30 लाख तक फीस है डीम्ड में। स्टेट वाइज डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ की अगर हम लोग बात करें, महाराष्ट्र में 12 डीम्ड हैं, कर्नाटका में 11 डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ हैं, आंध्र प्रदेश में 10 हैं, उसके बाद गुजरात में एक है, केरला में एक है, उड़ीसा में 2 हैं, तमिलनाडु में 9 है, पौंडीचेरी में 4 हैं, दिल्ली में एक है, हरियाणा एक और यूपी में एक डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ बनी हुई है। थोड़ा सा कॉस्टली रहता है, 2 लाख रुपए सिक्योरिटी अमाउंट ये जमा कराते हैं डीम्ड वाले, 2 लाख रुपए सिक्योरिटी अमाउंट जमा कराएंगे डिपॉजिट, ये डिप-, ये आपका रहता है रिफंडेबल डिपॉजिट अमाउंट। और उसके बाद 5000 रुपीज़ जो है वो आपका रजिस्ट्रेशन का लगता है वन टाइम, ये नॉन, ये आपका नॉन रिफंडेबल रहता है, ये रिफंडेबल रहता है आपका। तो इसमें थोड़ा सा कॉस्टली है, जिन बच्चों को जाना है वो रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं 27 तारीख के बाद। इसके बाद हम लोग बात करते हैं सेंट्रल यूनिवर्सिटीज कोटा। इंडिया में बहुत सारी सेंट्रल यूनिवर्सिटी, जैसे मैंने अभी बीएचयू की बात करी, दिल्ली यूनिवर्सिटी की अगर बात करें लेडी हार्डिंग मेडिकल कॉलेज, उसके बाद university of college of medical science, Maulana Azad medical college, ये कॉलेजेस जो दिए हुए हैं सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ के कॉलेज में सारे सेंट्रल के हैं ये। यहाँ पर क्या है, 15% कोटा जो है, 15% सीट आपकी ऑल इंडिया कोटा से भरी जाएंगी और 85% सीट उनसे भरी जाएंगी जो दिल्ली के रहने वाले हैं, जिनके पास दिल्ली का डोमिसाइल है। उसके बाद जवाहरलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज एएमयू की अगर हम बात करें तो 50% सीट भरी जाएंगी ऑल इंडिया कोटे से और 50% सीट भरी जाएंगी जो उत्तर प्रदेश के निवासी हैं जिनके पास डोमिसाइल है। उसके बाद हम लोग बात करते हैं I, I M S B H U, institute of medical science, जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में बताया था, मैं डिटेल में बताऊंगा। I M S B H U की अगर बात करें, 100% डोमिसाइल फ्री है, मतलब पूरे इंडिया का बच-, किसी भी स्टेट का रहने वाला बच्चा इसमें अप्लाई कर सकता है। 100% डोमिसाइल फ्री तो है, लेकिन 15% ऑल इंडिया कोटा की जो सीट्स हैं वो पार्टिसिपेट करेंगी और 85% इंटरनल कोटा। अब ये इंटरनल कोटा का क्या होता है मैं बता दूं आपको। आप किसी भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी से, चाहे आप बीएचयू से हो या जामिया से हो, अगर आपने वहाँ से ट्वेल्थ किया है, ये लोग ट्वेल्थ भी करवाते हैं, ये सा-, ये, ये जो कैंपस है ये ट्वेल्थ भी करवाते हैं। अगर आपने वहाँ से ट्वेल्थ किया है या कोई ग्रेजुएशन कोर्स किया है या फिर बीएससी वगैरह कर रखा है, बहुत सारे बच्चे होते हैं प्रिपरेशन करते करते साइड में बीएससी कर लेते हैं, तो वो बच्चे इंटरनल कोटा में सारे माने जाएंगे। तो ऐसे बच्चे जिन्होंने बीएचयू से कोई कोर्स किया है किसी भी प्रकार का, वो इंटरनल कोटा में आएंगे और उनकी 85% सीट पे उनकी काउंसलिंग होगी। फैकल्टी ऑफ डांस बात करते हैं, जेएमआई में 100% ऑल इंडिया कोटा है, लेकिन 5% सीट जो है, 5% सीट आपकी इंटरनल कोटा की हैं। तो अगला हम लोग बात करते हैं, ये हो गया आपका सेंट्रल यूनिवर्सिटी का central institute of Vardhman Mahavir medical college and Safdarjung hospital, बहुत अच्छा कॉलेज माना जाता है। और उसके बाद आपका Atal Bihari Vajpayee institute of medical science and Ram Manohar Lohia hospital, ये भी अच्छा माना जाता है। यहाँ पे 15% सीट जो है वो आपकी ऑल इंडिया कोटे की हैं और 85% सीट जो है वो आपकी होम स्टेट कोटे से भरी जाएंगी। मॉपअप राउंड की अगर हम लोग बात करें, लास्ट में मॉपअप राउंड में साफ साफ लिखा हुआ है for deemed central universities E S I S, E S I C, AIIMS और जिपमेर। मतलब मॉपअप राउंड में आपके प-, जो स्टेट गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज है वो पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, केवल सेंट्रल यूनिवर्सिटीज पार्टिसिपेट करेंगे, डीम्ड पार्टिसिपेट करेंगे, ई एस आई सी कोटा के जो सीट्स होंगी वो पार्टिसिपेट होंगी और एम्स की सारी सीट पार्टिसिपेट और जिपमेर। तो मैं आपको बस ये बताना चाहता हूँ लास्ट में कि प्रोसेस क्या है। जो एमसीसी काउंसलिंग करवा रहा है उसका प्रोसेस ये है कि रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा M C C dot N S C की वेबसाइट पर सत्ताईस तारीख से। सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना है, उसके बाद फी पेमेंट करना है। फी पेमेंट वन थाउजेंड रुपीज़ है जनरल ओबीसी के लिए, एस सी एस टी के लिए पाँच सौ रुपये है और दस हज़ार रुपये आपका डिपॉजिट अमाउंट है, जो आपका कॉलेज ना मिलने की स्थिति में कंडीशन में वापस रिफंडेबल रहेगा। तीसरे नंबर पे आपको फी पेमेंट करना है, जैसे पॉइंट लिखा हुआ है डीम्ड यूनिवर्सिटी के लिए क्या रहेगा। डीम्ड यूनिवर्सिटीज के लिए जो फी पेमेंट है वो दो लाख रुपए सिक्योरिटी अमाउंट है, पाँच हज़ार रुपये आपका जो है वो रजिस्ट्रेशन का फीस है। ये आपका नॉन रिफंडेबल है, ये आपका रिफंडेबल रहेगा। ये आपका किसी भी रिजर्वेशन में हो, आप ओबीसी, एससी, जनरल, पीएच कहीं भी हो, ये कंडीशन सबके लिए एक जैसी रहेगी। चॉइस फिलिंग होती है, देन उसके बाद चॉइस फिलिंग के बारे में हम फिर से एक वीडियो बना देंगे। देन उसके बाद अलॉटमेंट, चॉइस फिलिंग तक का जितना काम होता है आपके हाथ में रहता है। अगर आप चॉइस फिलिंग जितने आंकड़े, इससे पहले भी एक वीडियो हम लोगों ने बनाया था, वो भी आपको मिल जाएगा एम्बिशन क्लासेस के चैनल पर। उसमें number of seats state wise और number of participant state wise, कितना बच्चा किस स्टेट से पार्टिसिपेट कर रहा है, कितना, और वहाँ पे MBBS की MEDICAL कॉलेजेस में, गवर्नमेंट MEDICAL कॉलेज में, प्राइवेट में या डीम्ड में कितनी सीट्स हैं, इस पर एक वीडियो हम लोगों ने इससे पहले बना दिया है। तो चॉइस फिलिंग तक सारी चीज़ें आपके हाथ में रहती हैं। चॉइस फिलिंग अगर आप सारे आंकड़ों को ध्यान में रख के करते हैं, उसी हिसाब से आपको अलॉटमेंट मिलेगा। उसके बाद रिपोर्टिंग का टाइम रहता है, रिपोर्टिंग और चॉइस फिलिंग और अलॉटमेंट पे हम लोग आगे वीडियो बनाते रहेंगे। नंबर ऑफ राउंड्स की बात करते हैं। नंबर ऑफ राउंड्स की अगर बात करें, ऑल इंडिया कोटा के दो राउंड होंगे। ऑल इंडिया कोटा का जो दो राउंड होते हैं, ये AIQ जो कोटा है आपका, इसमें जो फर्स्ट और सेकंड राउंड होगा, फर्स्ट और सेकंड राउंड में पंद्रह परसेंट सीट पार्टिसिपेट करेंगी गवर्नमेंट MEDICAL कॉलेज की। मैं फिर से बार बार बता रहा हूं आपको एक बार, पंद्रह परसेंट सीट पार्टिसिपेट, पार्टिसिपेट करेंगी गवर्नमेंट MEDICAL कॉलेज की। और उसके बाद जब थर्ड राउंड होगा तो थर्ड राउंड में नीचे लिखा हुआ है डीम्ड कॉलेजेस और सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ के लिए जितने भी कॉलेज हैं वो आपके तीसरे राउंड में पार्टिसिपेट करेंगे या मॉपअप राउंड तक जाएंगे। वो तीन भी हो सकते हैं, तीन से ज़्यादा भी हो सकते हैं, लिखा हुआ है साफ साफ। तो जो पंद्रह परसेंट कोटे वाले, अब कुछ बच्चे पूछते हैं सर जो पंद्रह परसेंट कोटे वाली सीट्स अगर वो बच जाएंगी तो वो कहाँ जाएंगी। अगर मान लीजिए, मैं आपको एक बार फिर से बता दे रहा हूँ, मान लीजिए हम के जी एम सी की बात कर लेते हैं, के जी एम सी लखनऊ की हम बात कर लेते हैं या के जी एम यू की बात करें, के जी एम सी या के जी एम यू एक ही बात है, आप उसको कुछ भी बोल सकते हैं। हम लोग के जी एम यू की बात करते हैं, के जी एम यू लखनऊ। मान लीजिए के जी एम यू में दो सौ सीट हैं, अप्रॉक्स मैं एग्जांपल बता रहा हूँ। अब इस दो सौ में जो पंद्रह परसेंट सीट हुई वो हुई तीस सीट। अब ये तीस सीट दी जाएंगे ऑल इंडिया कोटे को, ऑल इंडिया कोटे काउंसलिंग के लिए एमसीसी काउंसलिंग में तीस सीट जाएंगी। अब मान लीजिए ऑल इंडिया कोटे की फर्स्ट राउंड की, ऑल इंडिया नीट की यानी कि ऑल इंडिया कोटे की फर्स्ट और सेकंड राउंड की काउंसलिंग में ये तीस में से बीस सीटें भर जाती हैं और अगर दस सीटें बच जाती हैं तो उसके बाद ये दस सीटें के जी एम यू को वापस कर दी जाएंगी कि आप अब अपने स्टेट वाली जो पचासी परसेंट वाली काउंसलिंग होती है इस पर भी हम वीडियो बना देंगे। अब आप अपनी पचासी परसेंट वाली काउंसलिंग में इसको ऐड करके इसको फिल कर लीजिए। तो इस तरीके से काउंसलिंग होगी। मैं फिर बता दूं, फर्स्ट एंड सेकंड राउंड में केवल कॉलेज पार्टिसिपेट करेंगे गवर्नमेंट, देन उसके बाद जो कॉलेज होंगे पैरेलल, सेंट्रल, डीम्ड और जो भी आपके कॉलेज बने हुए हैं A F M C, S I C quota वाले, ईएसआईसी कोटा के बारे में थोड़ा सा आपको बता दूं कि ईएसआईसी कोटा क्या होता है। वो ऐसे सारे बच्चे जिनके फादर की, जिनके फैमिली इनकम पंद्रह हज़ार मंथली के ऊपर नहीं है, पंद्रह हज़ार से अंदर है, उनका ईएसआई कार्ड बना हुआ है, वो इस कोटे के अंतर्गत काउंसलिंग कर सकते हैं और सीट्स ले सकते हैं। बहुत सारे बच्चे हैं जिनको पता नहीं है इसके बारे में, मैं बता दूं फिर से एक ईएसआईसी कोटे के ऊपर मैं फिर से एक वीडियो बना दूंगा कौन कौन से कॉलेजेस में ये लगता है या इसका आपको बेनिफिट कैसे मिलने वाला है। तो इस वीडियो को बनाने का मोटिव यही था कि आप जो सत्ताईस तारीख से काउंसलिंग स्टार्ट होने जा रही है उस काउंसलिंग के बारे में थोड़ा सा जान लें, नंबर ऑफ सीट्स के बारे में जान लें, नंबर ऑफ राउंड्स के बारे में जान लें, नंबर ऑफ रिजर्वेशन क्या होते हैं। उसके बाद आपको जब सारी जानकारी होगी तो चॉइस फिलिंग करने से पहले आप हमसे संपर्क भी कर सकते हैं। इस वीडियो को देखें, लाइक करें, आगे शेयर भी करें। थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत धन्यवाद।